दोस्तों, एक RTI report ने सारे बैंकों का पोल खोल के रख दिया है। जी दोस्तों, सारे बैंकों का पोल खोल के रख दिया है और यहाँ पे दोस्तों जो बड़े बड़े लीडिंग bank है उस सभी का नाम आया है। ये कौन सा रिपोर्ट है और इस रिपोर्ट में क्या डिटेल्स निकल के आया, साथ ही साथ ये रिपोर्ट से आपको क्या इन्फॉर्मेशन लेना चाहिए जिससे आपको आगे चल के हेल्प हो जाए। क्योंकि दोस्तों, अगर आपने भी कोई लोन लिया है या फिर कोई क्रेडिट कार्ड इस्तेमाल करते हो और आपको भी कोई हैरेसमेंट कर रहे या फिर कलेक्शन के लिए कुछ भी उल्टा सीधा आपके ऊपर बिहेवियर करे या फिर प्रेशर क्रिएट करे, तो ये वीडियो को जरूर देखिए, क्योंकि ये जो वीडियो है इसी रिलेटेड है और आपको भी आगे क्या एक्शन लेना चाहिए इसके बारे में आपको इस वीडियो में बताऊंगा। सो दोस्तों, वीडियो में आगे जाने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, चैनल में अगर आप नए हो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। साथ ही साथ अगर इस वीडियो का कंटेंट अच्छा लगता है प्लीज़ लाइक बटन को जरूर प्रेस कर दीजिएगा। दोस्तों, सबसे पहले आपको एक चीज़ बता देना चाहूँगा, अगर आप कोई भी bank से लोन लिए हो या फिर nbfc से लोन लिए हो या फिर क्रेडिट कार्ड लिए हो, अगर आपको कोई भी शिकायत होता है तो सबसे पहले जो प्रोसेस होता है आपको bank या फिर उस nbfc को अप्रोच करना होता है, ये शिकायत है और मुझे इस बारे में मदद चाहिए। अगर उस bank या फिर nbfc अगर आपको हेल्प नहीं करता या फिर ऐसा कोई जवाब देता है जिससे आप सेटिस्फाइड नहीं हो, तो आप नेक्स्ट लेवल उनका जो ओम्बस पर्सन है उसको आप शिकायत दे सकते हो, नहीं भी दे सकते हो। अगर वहाँ से भी कोई सॉल्यूशन नहीं निकलता है तो आप चाहे तो सीधा सीधा bank ऑफ इंडिया का जो ओम्बस पर्सन है या फिर रिजर्व bank का जो पोर्टल है वहाँ पे सीधा सीधा कंप्लेन दे सकते हो। यहाँ मैं चाहूँगा किस तरीके से कंप्लेन फाइल लॉन्च करना है, कंप्लेन देना है, उसके लिए ऑलरेडी मैंने वीडियो बना के रखा है, उसका लिंक वीडियो का नीचे आपको मिल जाएगा, आप चाहे वहाँ से आप इस प्रोसेस को देख सकते हो। लेकिन दोस्तों याद रखिएगा, ये कंप्लेन तभी लॉन्च होगा अगर आपने bank को पहले अप्रोच किया था और bank से कोई प्रॉपर आंसर नहीं मिले या फिर आप सेटिस्फाई नहीं हो, उसके 30 दिन बाद, ये टाइम याद रखिएगा, 30 दिन बाद ही आप जाके कंप्लेन या फिर शिकायत दे सकते हो आरबीआई के पोर्टल में। सो दोस्तों, आरबीआई इस कंप्लेन का क्या करता है, कितना कंप्लेन आता है, ये जानने के लिए एक व्यक्ति ने इसके ऊपर आरटीआई फाइल किया था। अभी आरटीआई आप लोगों को पता होगा एक रूल है जहां पे हम कोई भी गवर्नमेंट का डेटा को जो है फेच कर सकते हैं। तो उन्होंने ये डेटा जो है फेच करने के लिए आरबीआई को जो है एक आरटीआई किया था। आरबीआई ने इसका जवाब दिया है और लास्ट मंथ मतलब last year month of April 2022 से और इस साल का अप्रैल 2023 तक जो डेटा आया है, मतलब जो कंप्लेन का काउंट आया है, आरबीआई ने खुद बोला उस कंप्लेन का जो काउंट है वो छः लाख आठ हज़ार के पास है, मतलब छः लाख आठ हज़ार कंप्लेन टोटल लॉन्च हुआ है बैंकों के खिलाफ। और ये वो सारे कंप्लेन है जो bank से सेटिस्फाई नहीं हो, मतलब bank का रेजोल्यूशन प्रॉपर नहीं था जिसके चलते कंप्लेन फाइल हुआ। उस सिनारियो में आरबीआई ने खुद बोला उसमें से 99 परसेंट कंप्लेन ऑलरेडी सॉल्व हो चुका है। मतलब छः लाख सात हज़ार नौ सौ तीन इतना कंप्लेन आरबीआई बोल रहा है कि हमने उसको सॉल्व कर दिया है। तो जो लोगों को लगता है कि आरबीआई से कोई एक्शन नहीं होता या फिर आरबीआई में कंप्लेन करके कोई फ़ायदा नहीं होता तो दोस्तों ये आरटीआई का रिपोर्ट है, यहाँ पे कोई भी गलत इन्फॉर्मेशन नहीं होता, क्योंकि आरबीआई का खुद का पर्सनल रिपोर्ट नहीं है, ये आरटीआई से निकाला हुआ रिपोर्ट है। सो अगर आपको भी लगता है कि आपका बैंक सोल्यूशन नहीं दे रहे तो आप आरबीआई में अप्रोच कर सकते हो और यहाँ से सोल्यूशन मिलता है। आप दोस्तों बता देना चाहूँगा, ये जो रिपोर्ट है इसमें सबसे रोचक बात यह है कि सबसे नंबर वन जो बैंक है जिसके खिलाफ सबसे ज़्यादा शिकायत आया है वो है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया। आपको सभी को पता है स्टेट बैंक का सबसे ज़्यादा कस्टमर है, तो शिकायत भी उसका सबसे ज़्यादा आया है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया, जिसका एक लाख से ऊपर जो है टोटल कंप्लेन है खुद का ही। और दूसरे नंबर पे दोस्तों प्राइवेट सेक्टर में सबसे बड़ा बैंक जो है H D F C bank, उसका टोटल जो कंप्लेन का काउंट आया है वो काउंट है छप्पन हज़ार के आसपास। प्लस तीसरे नंबर पे है आईसीआईसीआई बैंक चौवन हज़ार। ऐसे करते करते एक्सिस बैंक का भी नाम है फोर्टी सेवन थाउजेंड और यहाँ पे कोटक महिंद्रा बैंक का भी है चौबीस हज़ार। बाकी bank of Baroda, Punjab national bank, ये सारे बैंकों का जो है नाम भी इसमें आया है। सो दोस्तों ये सारे रिपोर्ट कहने का मतलब, मेरा बोलने का मतलब ये है कि आप प्लीज़ जो है चुप मत रहिए। अगर आपके साथ कोई भी गलत हो रहा है, चाहे वो कलेक्शन रिलेटेड हैरेसमेंट हो या फिर मिसकम्युनिकेशन हो, मिस सेल कर दिया गया आपको, कुछ इन्फॉर्मेशन ऐसा बोल के कुछ दूसरा प्रोडक्ट बेच दिया गया, ऐसे सारे कोई भी शिकायत हो, प्लीज़ रेज योर वॉइस. सबसे पहले बैंक को आप रिटर्न में दीजिए, टेलीफोन में कॉल कॉल करके मत दीजिए, रिटर्न में दीजिए, चाहे ईमेल में चाहे ट्वीट में कंप्लेन दीजिए। सॉल्व नहीं होता तो थर्टी डेज़ के अंदर अंदर जो है सॉल्व नहीं करता है तो आप थर्टी डेज़ बाद जो है आरबीआई का पोर्टल में सीधा जाकर कंप्लेन करें। प्रोसेस ऑलरेडी मैंने बताया, वीडियो का डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जाके देखिए और प्रोसेस फॉलो करके कंप्लेन फाइल करें। आरबीआई डेफिनेटली एक्शन लेता है। ये जो आर्टिकल है मैं इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। ये आर्टिकल आपको साफ साफ कह रहा है कि आरबीआई बैंकों के खिलाफ एक्शन लेता है और ये RTI report उसका सबसे बड़ा सबूत है। तो प्लीज़ रेज योर वॉइस और आपका भी कोई इशू है तो कंप्लेन जरूर फाइल करिए। सो दोस्तों आई होप आपको वीडियो का कंटेंट अच्छा लगा होगा। हम मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। जय हिंद, वंदे मातरम।